हर दोई के बिलग्राम कोतवाली शेतर में एक तेज रफ्ता ट्रेक्टर ट्रॉली अर्णिय अंतित होकर सड़क किनारे पलट गए ट्रेक्टर ट्रॉली पर लगभग 40 से 45 लोग समार थे हाथसे में दो लोगों की मोथ हो गई जबकि 30 अन्ने घायल हो गए घायलों में 6 लोगों को जिला हस्पताल भीजा गया है जबकि अन्ने को बिलग्राम में उपचार किया गया मादो गंजधाना शेतर के गाउं बरबटापूर से मुंदन संसकार करवाने गए हुए थे मादो गंजधाना शेतर के गाउं बरबटापूर निवासी मन्शाराम के लड़के का मुन्दन संसकार में शामिल होने के लिए गाउं से एक ट्रेक्टर ट्रॉली में लगभर चालिस से पंतालिस महिलाएं बच्चेवल लोक सवार होकर निकले थे कन्योज बिल ग्राम मार्कपर सिद ग्राम जलालपूर के पास सिद पावर हाउस के सामने सड़क किनारे अन्यंतित होकर ट्रेक्टर ट्रॉली खाई में पलट गए जिसके बाद चीक पुकार मच गए इसके बाद सानिय लोगों ने राहत मुबचाव के कारे शुरू करने के साथ सानिय कोत्वाली पुलिस के साथ एंबुलेंस को सहायता के लिए बुलवाया ट्रॉली में दबे हुए घायलों को बड़ी मुश्किल से किसी थरा बाहर निकाल कर सानिय सी एच सी पर भीजा गया वही दर्दनाक हाथसे की खबर पर मोके पर कोतवाल अमरजीत सिंग वह उपजिला दिकारी राम बिलाल यादव तैसील दार अमनिंद्र कुमार धुरगटना स्दल पर पहुंचे वही ट्रेक्टर ट्रॉली में दब जाने की वजह से गंभी रूप से घायल हुए शोभित निवासी नरायन पुर्वा बरबटापूर की मोके पर ही मोत हो गई वही जिला स्पताल लिजाते समय रानी निवासी नरायन पुर्वा मादो गंज ने भी दम तोड़ दिया जिसे यहां पर अस्पताल में इलाज के दौरान एक बच्चे के मित्तू हो गई जिसका नाम सोभीत पिता जी का नाम भाकिस है बाकि साथ लोग यहां भरती है ठीक ठाकी सिती में है और छे लोग कुछ ज्यादे ही सिरियस से उनको जिला स्पताल में रिफर कर दिया गया है बहतर इलाज मिल लाज है हमारी पुलिस टीम वहां ततकाल पहुंच गई थी इंबलेंस के पहुंच गई थी हम सारे लोग है साथ लोग अ है और छेलोग जिला सब्सक्राइ बादि के रहा है और मंदिर रहा ही और खूंट गाड़ी चेलिगां कथा शीर निलएक को पलट गय कील में बादाए मने तो देंगार चला हो नहीं परे जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट आल जोती गार्डन वोल्ड-क्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंदिशन, लुश्च ग्रीन लॉण्स, सेट अफ दी आर्ट लाइटनेंग, एसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइब, शेयर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद